I P L की एक ऐसी टीम जिसने दो बार खिताब जीतकर Chennai और मुंबई जैसी टीमों को यह बता दिया कि खिताब जीतने का मादा इस टीम में भी है। दोस्तों, साल दो हज़ार आठ में जब इंडियन प्रीमियर लीग की शुरुआत हुई थी तब उस समय I P L की कुछ टीमें बहुत मजबूत तो कुछ टीमें कमज़ोर नज़र आ रही थी। लेकिन हम आपको जो बात बताने जा रहे हैं, हो सकता है आप उस पर यकीन ना करें, लेकिन यह शत प्रतिशत सच है। दो हज़ार आठ में जब सभी टीमें I P L के लिए फाइनलाइज हो गई तब ज़्यादातर क्रिकेट एक्सपर्ट और पंडित यही कह रहे थे कि I P L की पहली विजेता टीम चेन्नई सुपर किंग्स या फिर kolkata knight riders ही होगी, क्योंकि यह टीम पेपर वर्क में बहुत मजबूत थी। टीम की कमान सौरभ गांगुली के हाथों में थी और टीम में Brendon McCullum, Salman Butt, David Hussey, Ricky Ponting, Chris Gayle, Mohammad Hafeez, Ishant Sharma, Umar Gul, Shoaib Akhtar और अजंता मेंडिस जैसे दमदार खिलाड़ी थे जो उस दौर में फॉर्म में भी चल रहे थे। लेकिन यह टीम खिताब नहीं जीत सकी। दोस्तों, ये तो हमने आपको kolkata knight riders की टीम की कुछ ऐसे तथ्य बताए हैं जिसे आप शायद नहीं जानते थे, लेकिन आपको आगे KKR टीम की पूरी कहानी बताएंगे कि कैसे जो टीम सीजन के पहले ही साल में सबकी फेवरेट लग रही थी, आखिर उसे विजेता बनने में पाँच साल कैसे लग गए। और जब यह टीम परवान पर थी तो दो खिताब जीतने के बाद आखिर क्या हुआ कि KKR अर्श से फर्श पर पहुंच गई। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और आपको kolkata knight riders टीम का दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार बाईस तक का I P L performance बताते हैं। kolkata knight riders टीम के दो मालिक हैं, एक बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान और दूसरे अभिनेत्री जूही चावला। वह उनके पति जय मेहता हैं। KKR को उस समय इन सभी ने करीब तीन सौ करोड़ रुपए में खरीदा था, जिसमें शाहरुख खान की production company Red Chilli Entertainment ने पचपन प्रतिशत शेयर के साथ खरीदा, तो वहीं मेहता ग्रुप की पैंतालीस प्रतिशत की हिस्सेदारी थी। और आज के आंकड़ों को देखें तो टीम के वैल्यूएशन में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। एक आंकड़े के अनुसार साल दो हज़ार उन्नीस में इसका वैल्यूएशन छह सौ उनतीस करोड़ रुपए था। दो, दोस्तों, एक वक्त ऐसा भी आया था जब KKR टीम इतनी खराब परफॉर्मेंस कर रही थी जिसे देखकर शाहरुख खान अपने शेयर बेचने वाले थे। लेकिन दो हज़ार बारह में जब KKR ने गौतम गंभीर की अगुवाई में खिताब जीता तो शाहरुख खान की खुशी का ठिकाना नहीं रहा था। लोग बताते हैं कि शाहरुख को इतनी खुशी थी कि वो बालकनी से ग्राउंड में कूदने वाले थे। अब तक KKR की टीम ने पंद्रह I P L season खेली है, जिसमें सिर्फ दो बार खिताब जीत पाई है। पहली बार दो हज़ार बारह में चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर और दूसरी बार दो हज़ार चौदह में किंग्स इलेवन पंजाब को हराकर। चैंपियन बनने के अलावा KKR का प्रदर्शन हमेशा ही बेहतरीन रहा है, जिस, जिसमें दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार सोलह में यह टीम प्लेऑफ्स में पहुंची थी और पांच बार लीग स्टेज पर भी। दोस्तों, अगर KKR का किसी टीम के खिलाफ विनिंग परसेंटेज देखें तो किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ है, जो लगभग उनहत्तर प्रतिशत है, और वही टीम का ओवरऑल परसेंटेज देखें तो इक्यावन प्रतिशत है। KKR का विन परसेंटेज से मुंबई इंडियंस के खिलाफ सबसे कम है, जो कि सिर्फ बाईस प्रतिशत है।
KKR की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस साल दो हज़ार बारह में रही थी, जब इस टीम ने अठारह में से बारह मैच जीते थे। साथ ही आईपीएल ट्रॉफी भी पहली बार अपने नाम की थी। वहीं KKR का सबसे बुरा सीजन दूसरे साल यानी दो हज़ार नौ में था, जहां वो चौदह में से सिर्फ तीन मैच जीती थी और अंक तालिका में सबसे नीचे थी। दोस्तों, KKR टीम की जर्सी की एक अनोखी कहानी है। शुरू में इस टीम की जर्सी का रंग काला और गोल्ड था, जो मां काली को रिप्रेजेंट करता था, लेकिन तीसरे सीजन में जर्सी का रंग शाहरुख खान के कहने पर पर्पल और गोल्ड कर दिया गया, जो अभी तक कायम है। आपको शायद ना पता हो, लेकिन इस जर्सी को बॉलीवुड के मशहूर डिजाइनर मनीष मल्होत्रा ने डिजाइन किया था। इस टीम ने शुरुआती चार सीजन में tagline all the king man थी, जिसे पांचवें सीजन में न्यू डॉन न्यू नाइट कर दिया गया। KKR टीम के मालिक शाहरुख खान को मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन ने वानखेड़े स्टेडियम जाने पर पाँच साल का प्रतिबंध लगा दिया था। हालांकि वह बैन उन पर दो हज़ार आठ में ही लगा था, जहां वह कभी भी किसी समय KKR के ड्रेसिंग रूम पर नहीं जा सकते। यह बैन अभी भी जारी है। आईपीएल के शुरुआती सीजन में पाकिस्तान भी हिस्सा थी और ज़्यादातर पाकिस्तानी खिलाड़ी KKR में थे। KKR के कप्तान जब गौतम गंभीर थे तो उन्होंने बतौर कप्तान सबसे ज़्यादा रन बनाए थे। गंभीर ने एक सौ आठ मैचों में तीन हज़ार पैंतीस रन बनाए हैं, जो अभी तक कोई KKR कप्तान नहीं कर सका। गंभीर ऐसे खिलाड़ी भी थे जो टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा हाफ सेंचुरी भी लगा चुके हैं। उनकी कप्तानी में टीम का विनिंग परसेंटेज इक्यावन हुआ करता था। जब भी बात होती है आईपीएल की सबसे सफल ओपनिंग जोड़ी की, तो गंभीर और क्रिस लिन सबसे सफल नजर आते हैं। गंभीर KKR के इकलौते खिलाड़ी हैं जो सबसे ज़्यादा शून्य पर आउट हुए हैं, तो दस बार शून्य पर आउट हुए थे। गौतम गंभीर एक अच्छे कप्तान हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन वो अपने गुस्से की वजह से कई बार विवादों में भी रहे। एक मैच के दौरान गंभीर और कोहली आपस में भिड़ गए। हुआ कुछ यूं कि लक्ष्मीपति बालाजी की गेंद पर कोहली आउट हो गए और तभी कुछ कहा सुनी हुई, लेकिन मैच के बाद इस विवाद को दोनों खिलाड़ियों ने मैदान पर ही खत्म कर दिया था। साल दो हज़ार सत्रह के आईपीएल में एक मैच के दौरान KKR ने आरसीबी को सिर्फ उनचास रनों पर समेट दिया था, जो किसी भी टीम को इतने कम स्कोर में आउट करने वाली KKR इकलौती टीम बनी। दोस्तों, KKR टीम के दो तुरुप के इक्के यूसुफ पठान और सुनील नरेन रहे हैं, जिन्होंने कई बार टीम को अहम मौकों पर जीत दिलाई। एक खास रिकॉर्ड इन दोनों के नाम है फास्टेस्ट हाफ सेंचुरी, जो कि पंद्रह गेंदों पर लगाई गई थी, लेकिन इनके रिकॉर्ड को उस समय पंजाब के केएल राहुल ने चौदह गेंदों पर पचास रन बनाकर तोड़ दिया था। KKR की तरफ से पहला शतक ब्रेंडन मैकुलम ने लगाया था, जहां उन्होंने एक सौ अंठावन रनों की नाबाद पारी खेली थी। टीम के एक और खिलाड़ी जैक कैलिस, जिन्होंने अपने ऑलराउंड खेल से KKR को कई मैच जिताए हैं, ये दोनों अब KKR के कोच और मेंटोर की भूमिका में नजर आते हैं। टीम का उच्चतम स्कोर दो हज़ार अठारह में पंजाब के खिलाफ दो सौ पैंतालीस रन था, तो न्यूनतम स्कोर मुंबई के खिलाफ सड़सठ रन था। kolkata knight riders ने अब तक दो सौ तेईस मैच खेले हैं, जिसमें विन परसेंटेज इक्यावन का रहा है। आईपीएल दो हज़ार तेईस में एक बार फिर टीम की कमान श्रेयस अय्यर के हाथों में है और टीम का पहला मुकाबला किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ एक अप्रैल को है।
श्रेयस अय्यर की सोच यह रहेगी कि टीम को चैंपियन बनाकर दस साल के सूखे को खत्म किया जाए। आपको क्या लगता है दोस्तों, आगामी IPL में kolkata knight riders का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा? कमेंट में हमें जरूर बताएं। क्रिकेट के ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो, खबरों और रिकॉर्ड्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। अगले अंक में मिलेंगे एक और IPL टीम के साथ। अभी दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।